और उत्तर प्रदेश में जब से आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में सरकार बनी है, सुरक्षा और महिलाएं, किसान सबको साथ लेकर देश और प्रदेश दोनों के नेतृत्व ने चला है। उसके आधार पर मैं कहता हूं कि 100% भारतीय जनता पार्टी Muzaffarnagar से चुनाव जीतेगी।
RLD के साथ आने से कुछ फायदा या फिर उधर जो गठबंधन हुआ है उससे कोई नुकसान?
देखिए, शीर्ष नेतृत्व का जो भी फैसला है उसका हम लोग सम्मान करते हैं। आदरणीय जयंत चौधरी जी के आने से और किसान नेता आदरणीय चौधरी चरण सिंह जी को हमारी सरकार ने भारत रत्न दिया है, उसके बाद से वाकई में इस पश्चिम उत्तर प्रदेश में माहौल बदला है, बदला है और 100% मैं कह सकता हूं कि Muzaffarnagar भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी।
RLD जब तक आपके साथ थी आप बांध करके रख नहीं पाए, अब लग रहा है कि यहाँ चुनौतियां बढ़ गई हैं।
कोई चुनौती नहीं बढ़ी है। समाजवादी पार्टी, इंडिया गठबंधन, आदरणीय हरेंद्र मलिक जी बहुत मजबूती के साथ चुनाव लड़ रहे हैं। और अभी देखिए दो दिन पहले क्या हुआ है, अभी ठाकुर समाज ने किस तरह का एक गांव में गए केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान जी और उन पर किस तरह से वहां लोगों ने किस तरह गुंडागर्दी हुई है, जो उनके साथ में लोग चल रहे थे संजीव बालियान जी की। तो यहाँ पर हरेंद्र मलिक जी बहुत मजबूत चुनाव लड़ रहे हैं और समाजवादी पार्टी यहाँ पर चुनाव जीतेगी और हर जाति धर्म का व्यक्ति उन्हें वोट दे रहा है और उनके साथ खड़ा है।
कांग्रेस के साथ का कुछ फायदा लग रहा है?
तो गठबंधन है, इंडिया गठबंधन है, उसमें आम आदमी पार्टी भी है, कांग्रेस भी है और समाजवादी पार्टी है। सभी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता साथ मिलकर के काम कर रहे हैं।
पिछली बार के एक साथी बसपा को आपने छोड़ दिया, बसपा का पक्ष रखने के लिए सलमान जी हमारे साथ हैं। सलमान जी, क्या लग रहा है इस बार यहाँ?
देखिए, जहाँ तक ये Muzaffarnagar का रहा माल, जो हालात हैं आप लोग देख ही रहे हैं, जो उत्तर प्रदेश के नहीं पूरे हिंदुस्तान का इन लोगों ने माहौल ख़राब कर दिया है, चाहे उसमें समाजवादी हो चाहे बीजेपी हो। सब मैं एक दो लफ्ज़ में अपनी बात कहना चाहूँगा कि हम न तीर बांटेंगे न तलवार बांटेंगे, मोहब्बत अपना मज़हब है जहाँ को प्यार बांटेंगे। ये सुन ले गौर से नफ़रत को बांटने वाले, ये जो नफ़रत बांटेंगे तो हम किरदार बांटेंगे।
देखिए, नफरत बांटने का आरोप लगा रहे हैं।
देखिए, कोई भी किसी पे आरोप लगा सकता है, पर 2014 के बाद से और उत्तर प्रदेश में 2017 के बाद से पूरे भारतवर्ष में और पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर एक भी दंगा नहीं हुआ है। ये मेरी सरकार आदरणीय भारतीय जनता पार्टी की देन है।
समाजवादी पार्टी तो एक गुलदस्ता है जिसमें हर किस्म का फूल लगा है, जिसमें हर जाति धर्म के लोग जुड़े हुए हैं। तो समाजवादी पार्टी सबको साथ लेके चलती है। हमारे तो नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी का नारा है, सबका सा, सबको साथ लेके चलेंगे।
RLD को ही तो छोड़ दिया जो यहाँ सबसे मजबूत मानी जाती है।
देखिए, 2012 में समाजवादी पार्टी ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी। क्या जब RLD से हमारा गठबंधन था? समाजवादी पार्टी पूरी तरह से मजबूत है और इंडिया गठबंधन मजबूती के साथ मुजफ्फर
17 में तो फिर कांग्रेस के साथ आए, जब पूर्ण बहुमत की सरकार थी 17 में फिर कांग्रेस को साथ लाए थे ना।
ये तो सब देखो राजनीति में राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का निर्णय है और गठबंधन चलता रहता है। बीजेपी देखिए, उसे राजभर जी को अब साथ ले लिया है बीजेपी ने गठबंधन में अपने साथ में, तो ये सब दल लोग चलता है ये मामला।
देखिए, वरिष्ठ पत्रकार भी हमारे साथ नीरज जी, क्या कह रहा है इस बार ये जाटलैंड?
दरअसल यहाँ का अगर देखते हैं, ये विचित्र भूमि कही जाती है। चाहे 2014 का चुनाव है, उन्नीस का चुनाव है, उससे पहले भी यहाँ एक बड़ी दिलचस्प बात मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ इक्यानवे से पहले जिस जाट लैंड की आप बात कर रहे हो, इक्यानवे से पहले कोई जाट यहाँ से चुनाव नहीं जीतता। पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर जाट जीती। यहाँ चौधरी साहब चुनाव हारे, बड़े चौधरी साहब चौधरी चरण सिंह साहब भी चुनाव हारे यहाँ से, और कम्युनिस्ट पार्टी न रहा, जबकि कम्युनिस्ट पार्टी का यहाँ से यहाँ कभी जनाधार नहीं रहा। इस बार भी चुनाव की जो स्थिति है, सभी राजनीतिक दल भी हैं यहाँ, इससे उलट मेरी सोच है, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीजें निकल कर आ रही हैं जिसे देखते हुए ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए कहीं ना कहीं बहुत मुश्किल नजर आ रहा है।
अच्छा, ये चौधरी चरण सिंह को जो भारत रत्न दिया गया है और RLD भी अब साथ है, उसका कुछ असर पड़ेगा?
दरअसल क्या है, इस चीज को भारतीय जनता पार्टी कहती है कि हमने भारत रत्न दिया, हमने भारत रत्न दिया। चौधरी चरण सिंह तो खुद भारत रत्न है, किसान रत्न थे। इस चीज को कैसे कहा जा सकता है? ये मतलब दुख होता है इस बात का कि पॉलिटिकल पार्टी उस एजेंडे को चुनाव में लेकर आ रही है। मैं इसे अच्छी परंपरा नहीं मानता, क्योंकि हमारे आराध्य हैं चौधरी चरण सिंह, उनको भारत रत्न दिया है, ये अच्छी बात है, लेकिन वो चुनावी मुद्दा नहीं हो सकता, चुनावी स्टंट नहीं हो सकता।
नहीं, ये तो वो कह भी नहीं रहे, उनका ये कहना है कि।
नहीं, अभी अभी विपुल जी भी कह रहे थे इस बात को।
दस साल यूपीए की सरकार रही, उन दस सालों में उन्होंने ये भारत रत्न देने का काम जो हमारी सरकार।